Hello student, welcome to Unite classes. तो इस वाले वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले हैं। अब आपके पास ढाई महीना है और ढाई महीने में आपको 80 प्लस स्कोर करना है। आपने पूरा साल कुछ किया ना किया वो सब भूल जाइए, अब आज से आपको पढ़ना स्टार्ट करना है। तो मैं आज से हर चैप्टर के एक, हर चैप्टर का एक वीडियो बनाऊंगा और एक वीडियो में पूरे चैप्टर के सभी टॉपिक कवर करने वाला हूं और आपको बताऊंगा कि उस चैप्टर में से कितने मार्क्स का पूछते हैं और उसमें से कैसे क्वेश्चंस आते हैं। तो फॉर एग्जांपल सबसे पहला हम करने वाले कौन सा, NPO, non for profit organization. ये चैप्टर आपके पूरे पेपर में कितने मार्क्स कवर करेगा, 10 मार्क्स, और ये होगा आपके लिए 12.5 परसेंटेज। मतलब अगर आपको स्कोर करना है 80 और आपको पता है कि आप स्कोर कर लोगे 60, तो 12.5 ये ले लीजिए, तो आपको 12.5 तो यहीं से मिल जाएंगे। तो ये चैप-, ये वीडियो अच्छे से पूरा देखना। तो वन बाय वन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस चैप्टर में से 3 क्वेश्चंस आएंगे। एक 1 मार्क का क्वेश्चन आएगा, वो एमसीक्यूज हो सकता है या थियरी हो सकता है। तो एमसीक्यूज और थियरी के लिए मैं आपको ये टॉपिक्स जो अभी ब-, पढ़ाने वाला हूँ, तो उसका जो थियरी पढ़ाऊंगा तो उसमें से आपको 1 मार्क का क्वेश्चन आ सकता है, वो एमसीक्यूज भी हो सकता है या फिर थियरी हो सकता है। नेक्स्ट 3 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। अब 3 मार्क्स का क्वेश्चन कैसा आएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, और एक आएगा 6 मार्क्स का क्वेश्चन। तो 3 मार्क्स के क्वेश्चन में आपको पूछा होगा मटेरियल कंज्यूम फाइंड करने का, वो आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, अगर आपने नहीं पढ़ा तो मैं revision कराऊंगा पूरा, तो आपको वो भी पता चल जाएगा। और 6 मार्क्स के क्वेश्चन में आपको पूछ सकते हैं फाइनल account, तो उसमें सिर्फ आपको इनकम एक्सपेंडिचर भी पूछ सकते हैं या बैलेंस शीट के साथ में भी पूछ सकते हैं, तो ये वाला भी करेंगे। और ये 3 मार्क्स में आपको सब्सक्रिप्शन भी आ सकता है। तो ये 3 ही क्वेश्चन आएंगे, उससे ज़्यादा एक भी क्वेश्चन आपको नहीं आने वाला। ये पेपर की पैटर्न ही है। तो 10 मार्क्स के लिए आपको ये 3 क्वेश्चंस आएंगे, 6, 3 एंड 1, तो ये हो गया हमारे पूरे 10 मार्क्स। तो 12.5% के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो जाइए, पे, पेपर और पेन ले लीजिए। तो सबसे पहला क्या है, सबसे पहला है मीनिंग। तो not for profit organization का मतलब क्या है? तो not for profit organization नाम से पता चल रहा है, अगर आपको इंग्लिश अच्छे से आती है तो non for profit organization मतलब ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसका मोटिव प्रॉफिट ना हो। तो प्रॉफिट ना हो तो क्या होगा, वो काम तो कर रही है बट सोशल वेलफेयर के लिए। तो सबसे पहला हमारा हो गया मीनिंग। तो 1 मार्क्स में आपको मीनिंग पूछ सकते हैं। अब यहाँ पे 1 मार्क्स में आपको ये सब आ सकता है, जो मैं टिक कर रहा हूँ उसमें से कुछ भी आ सकता है। लेगेसी आ सकता है, डोनेशन के हिसाब से कुछ आ सकता है, लाइफ मेंबरशिप फी के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, एंट्रेंस फी क्या होती है उस पर आ सकता है, स्पेशल फंड का आ सकता है। इसमें से मैं जो पढ़ाने वाला हूँ उसमें से वन मार्क्स के लिए आपको आ सकता है, जो अब थियरी पढ़ाने वाला हूँ। तो सबसे पहला क्या है, वन बाय वन हम देखेंगे। सब्सक्रिप्शन हम किसमें देखेंगे, पहले हम पढ़ेंगे वन मार्क्स के लिए, तो वन मार्क्स पे फोकस करना है। वन मार्क्स मतलब हमारे कुछ परसेंटेज, वन मार्क्स मतलब आपको ये याद रखना है। तो मैं आपको वन या टू परसेंट अभी ही दे रहा हूँ, अभी सिर्फ दो मिनट में ही दे रहा हूँ। तो क्या है, सबसे पहला लेगेसी। तो लेगेसी क्या होती है, कोई ऐसा फंड आया हो बिजनेस में, बिजनेस मीन्स कौन सा, non for profit organization. याद रखिए कौन सा business, non for profit organization. तो कोई ऐसा फंड आया हो जिसमें कोई मर गया हो, उसने विल बनाई हो, क्या विल बनाई हो और उसमें बोला हो कि मेरा सब पैसा NPO में जाएगा या तो एनजीओ में जाएगा, नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को दिया जाएगा। तो वो जो पैसा देगा उसको हम क्या कहेंगे, लेगेसी। तो लेगेसी को क्या करेंगे हम, लेगेसी होगी हमारे लिए क्या, लायबिलिटी। तो हम उसको ट्रांसफर करेंगे कैपिटल फंड में। डोनेशन, अब डोनेशन हो सकता है दो तरीके के, एक हो, होता है जनरल डोनेशन और एक होता है स्पेसिफिक डोनेशन। अब मैं आपको एक बात बता दूं, मैंने आपको सौ रुपया दिया तो वो आपके लिए क्या हो गई, इनकम हो गई। पर मैंने आपको सौ रुपया ये बोल के दिया कि आप ये हंड्रेड रुपीज़ आपके फ्रेंड ए को दे देना, तो ये आपके लिए क्या हो गई, ये सौ रुपया आप नहीं रखोगे, आप किसको दोगे, आप अपने फ्रेंड ए को दोगे, तो ये आपके लिए लायबिलिटी हो गई। तो जब मैंने आपको बिना कोई टर्म्स एंड कंडीशन के पैसा दिया था तो अब आपके लिए वो क्या थी, इनकम थी। तो जनरल डोनेशन का मतलब क्या होता है, जनरल डोनेशन आपको जब भी मिलेगा विदाउट एनी कंडीशन, कोई भी डोनेशन आपको मिलेगा तो आप उसको कहाँ ट्रांसफर करोगे, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। कौन सी साइड, इनकम साइड। अब इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में इस साइड पे क्या होता है, एक्सपेंडिचर, और इस साइड पे होता है इनकम। नाम उल्टा है और फॉर्मेट अलग है, तो क्या है, एक्सपेंडिचर पहले आएगा, इनकम बाद में आएगा। तो कंफ्यूज नहीं होना है, एग्जाम में सभी बच्चे ये बात पे कंफ्यूज होते हैं, इनकम को लिख देते हैं डेबिट साइड और एक्सपेंडिचर को लिख देते हैं क्रेडिट साइड, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ये वीडियो को ध्यान से देखिए और पेपर और पेन लेके अच्छे से लिख लीजिए। तो क्या-क्या याद रखना है, तो आपको 12.5% लाने से कोई नहीं रोक सकता। तो क्या है स्पेसिफिक डोनेशन, तो जनरल डोनेशन में जब भी आपको मिलेगा तो आप उसको लिखोगे इनकम साइड। अब जब भी मिलेगा आपको स्पेसिफिक डोनेशन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, स्पेसिफिक में आ जाएगी टर्म्स एंड कंडीशन। तो जब भी टर्म्स एंड कंडीशन आएगी तो आपके लिए क्या होगी, लायबिलिटी। क्या होगी, liability. Terms and condition liability, terms and condition liability, याद रखना है। तो टर्म्स एंड कंडीशन होगी तो लायबिलिटी में आप ट्रांसफर करोगे। तो स्पेसिफिक डोनेशन फॉर एग्जाम्पल, आपको फंड आया कि fund for building, donation for the building, तो जब भी बिल्डिंग के लिए डोनेशन आया तो आप उसको बिल्डिंग के बनाने के लिए ही यूज़ कर सकते हो और किसी वर्क में आप यूज़ नहीं कर सकते। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, sorry donation for building. तो कौन सी साइड पे लिखोगे? लायबिलिटी साइड। तो क्या होगा, फिर से मैं बोल रहा हूँ, जनरल मतलब क्या होगा, जनरल आपको पैसा मिलेगा तो आपके लिए इनकम, और स्पेसिफिक होगा तो क्या हो जाएगा, liability. General income specific liability, general income specific liability. याद रख लीजिए ये, क्योंकि आपको काम लगेगा सब्सक्रिप्शन वाले में भी और इनकम एक्सपेंडिचर में भी काम लगेगा और फाइनल account मतलब छः, और ये आपको पूरे नाइन मार्क्स लाने के लिए आपको ये काम लग सकता है। तो याद रखना जनरल क्या होगा, income specific liability, general income specific liability. आपको ये गाना बना के याद कर लेना है। तो नेक्स्ट हमने क्या किया, लेगेसी समझा, डोनेशन समझा, अब लाइफ मेंबरशिप फी। तो life membership fee for example आपने कोई भी ओटीजी प्लेटफॉर्म का आपने सब्सक्रिप्शन लिया होगा फॉर एग्जांपल, तो सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ये एक तरह का सब्सक्रिप्शन ही है, बट लाइफ मेंबरशिप फी क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि जब भी कोई भी मेंबर फॉर एग्जांपल वो ऐसा बोले कि जब तक मैं जीऊँ, मतलब लाइफ, पूरी लाइफ के लिए अपना सब्सक्रिप्शन भर दे रहा है, तो उसको क्या कहेंगे, लाइफ मेंबरशिप फी। तो वो अपने लिए क्या होगी, लायबिलिटी। क्यों लायबिलिटी होगी? वो चाहे तब पैसा वापस मांग सकता है। कुछ टर्म्स एंड कंडीशन हो गए कि वापस नहीं मिलेगा, बट लाइफ मेंबरशिप फी हमेशा क्या होगी, लायबिलिटी। तो ऐसे ही जो फीस मिली है वो लाइफ मेंबरशिप के लिए मिली है, पूरी लाइफ का मेंबरशिप हमको मिलेगा वो NPO के लिए। तो उसमें क्या होगा, लाइफ मेंबरशिप फी हम लिखेंगे लायबिलिटी साइड। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, एंट्रेंस फी। तो अब एंट्रेंस फी मतलब किसी भी फॉर एग्जांपल आपको क्लब में ज्वाइन होना है, फॉर एग्जांपल स्पोर्ट्स क्लब है, तो स्पोर्ट्स क्लब है वो होता है non for profit organisation के लिए होना चाहिए, NPO स्पोर्ट्स क्लब होना चाहिए। तो फॉर एग्जांपल एबीसी सिटी में स्पोर्ट्स क्लब है एक्स वाई जेड, तो X Y Z sports club है तो उसमें आपको एंट्री लेनी है, आपको फर्स्ट टाइम आप ज्वाइन हो रहे हो, तो जब भी आप ज्वाइन होगे तो आपको देनी पड़ेगी एंट्रेंस फी। क्या देनी पड़ेगी, एंट्रेंस फी। तो एंट्रेंस फी का मतलब जब भी आप एंट्री ले रहे हो तो कुछ फीस दे रहे हो, तो जब भी आप फीस दोगे तो NPO के लिए क्या होगी, इनकम, इनकम होगी। बट कभी-कभी आप कब लि-, कहाँ लिखोगे ये, ये लिखोगे आप उसको लायबिलिटी साइड पे लिखोगे। क्यों? वह आपको क्वेश्चन में बताया होगा कि एंट्रेंस फी इज कैपिटलाइज, तो जब भी ये वर्ड यूज हो एंट्रेंस फी इज कैपिटलाइज तो liability, entrance fee is capitalise तो लायबिलिटी, याद रखना है, याद कर लो। एंट्रेंस फी जब भी कैपिटलाइज होगी तो लायबिलिटी साइड पे लिखोगे, और जब भी कुछ ना बोला हो तो कहाँ लिखोगे, इनकम साइड। जब भी कुछ ना बोला हो तो इनकम साइड, और कैपिटलाइज लिखा हो तो लायबिलिटी साइड। अब क्या है, स्पेसिफिक फंड, तो सॉरी स्पेशल फंड है, तो स्पेशल फंड तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, जब भी स्पेसिफिक वर्ड होगा या तो स्पेशल वर्ड होगा तो कहाँ लिखोगे आप, लायबिलिटी साइड। आगे कुछ आपको सोचने की जरूरत नहीं है, उसको लिख देना है लायबिलिटी साइड पे। अब नेक्स्ट Honorarium expense, honorarium expense क्या होता है? ऐसा एक्सपेंस जो एक्सपेंस आपको डेली नहीं होता, बट आप कोई अच्छे से गेस्ट को बुलाओ। फॉर एग्जांपल मैंने कोई एक ऑर्गेनाइजेशन में, सॉरी NPO ऑर्गेनाइजेशन थी और उसमें एक टूर्नामेंट रखी और टूर्नामेंट में मैंने गेस्ट को बुलाया, एबीसी सॉरी ए गेस्ट को बुलाया फॉर एग्जाम्पल वो गेस्ट, तो जब भी वो गेस्ट आएगा तो मेरे को उसको कुछ पे करना होगा, तो उसके ओनर में मैं उसको जो पे करूंगा वो मेरे लिए क्या होगा, होनोरेरियम एक्सपेंस। तो ये होगा। पे करने की बात आए तो एक्सपेंस है, तो एक्सपेंस हम कहाँ लिखेंगे, एक्सपेंडिचर साइड पे। कहाँ लिखेंगे, एक्सपेंडिचर साइड पे। याद रखना है, ये वीडियो अच्छे से ध्यान से देखिए और कुछ मत सोचिए, सिर्फ वीडियो देखिए। क्या है, एंट्रेंस फी को हम लिखेंगे कहाँ पे, इनकम साइड या लिखेंगे लायबिलिटी साइड। कैसा, जब भी एंट्रेंस फी आपको बताया हो कि इनकम है, कुछ ना बोला हो तो इनकम, और कैपिटलाइज बोला हो तो क्या है, liability. Special fund, special fund हमेशा होंगे लायबिलिटी, मतलब आपको बिल्डिंग फंड मिला लायबिलिटी, इन्वेस्टमेंट फंड मिला लायबिलिटी, होनोरेरियम भी बता दिया मैंने। एंडोमेंट फंड, तो एंडोमेंट फंड कैसा है, कोई गेस्ट आया हो और उसने हमको फंड दिया हो तो वो फंड क्या होगा हमारे लिए, लायबिलिटी। और एंडोमेंट फंड में अगर स्पेसिफिक किया हुआ है कि बिल्डिंग के लिए तो हम लिखेंगे लायबिलिटी पे, या तो एंडोमेंट फंड हमारे लिए नॉर्मली होगा इनकम। सॉरी मैंने पहले लायबिलिटी बोल दिया था, वो होगा हमारे लिए इनकम। याद रखना है, endowment fund income. Government grant, अब गवर्नमेंट ग्रांट भी दो तरीके से हो सकती है, कौन सी, एक हो सकती है स्पेसिफिक और एक हो सकती है जनरल। जनरल कैसी होगी, आप कभी भी यूज कर सकते हो, और स्पेसिफिक क्या होगा, स्पेसिफिक में आपको सिर्फ स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज करना है। फॉर एग्जाम्पल प्रीमाइसिस बनाने के लिए आपको यूज करना हो तो वो क्या होगा आपके लिए लायबिलिटी। तो गवर्नमेंट ग्रांट आपके लिए हो सकती है इनकम हो सकती है या तो लायबिलिटी हो सकती है। तो लायबिलिटी कब होगी, जब स्पेसिफिक हो, इनकम कब होगी, जब जनरल हो। तो मैं सभी बता रहा हूँ, डोनेशन आपके लिए क्या हो सकता है, इनकम हो सकती है, लायबिलिटी हो सकती है। एंट्रेंस फी आपके लिए क्या हो सकती है, इनकम हो सकती है, लायबिलिटी हो सकती है। एंडोमेंट फंड आपके लिए नॉर्मली क्या होगा, एंडोमेंट फंड इनकम होगी। अब लाइफ मेंबरशिप फी भी आपके लिए लायबिलिटी होगी। लेगेसी भी आपके लिए क्या हो सकती है, ये लेगेसी आपके लिए होगी लायबिलिटी। तो ये याद रखना है, donation income liability, government grant income liability, entrance fee income liability. अब है स्पोर्ट्स मटेरियल। तो ये जो स्पोर्ट्स मटेरियल मैंने यहाँ पे लिखा है, तो यहाँ पे आपको कुछ भी पूछ सकते हैं। For example material consume, stock consume, ये सब आपको यहाँ पे वर्ड्स आएंगे। तो ये जो होगा वो आपको तीन मार्क्स के लिए आएगा। कितने मार्क्स के लिए, तीन मार्क्स के लिए। ये नहीं आएगा तो कौन सा आएगा, सब्सक्रिप्शन वाला आएगा, वो तीन मार्क्स के लिए आएगा। अब लास्ट में होगा receipt and payment account, income and expenditure account. तो आप इतना अच्छे से समझ लीजिए। अब मैं नेक्स्ट कराने वाला हूँ क्या, स्पोर्ट्स मटेरियल के बारे में, सॉरी उससे पहले कराऊंगा मैं सब्सक्रिप्शन, बाद में sports material, receipt and payment account, income and expenditure account.
अब हम देखेंगे सब्सक्रिप्शन। तो सब्सक्रिप्शन का मैं आपको बेसिक समझाऊंगा और बाद में एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेने वाला हूँ, तो आपको क्वेश्चन के साथ दो अल्टरनेटिव के साथ आपको सॉल्व करके बताऊंगा। तो सबसे पहला हम लेंगे क्वेश्चन क्या है, सॉरी सबसे पहला हम ट्रिक समझेंगे। तो जब भी आपको सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन आए, थ्री मार्क्स में, थ्री मार्क्स में भी आ सकता है, मतलब तीन मार्क्स के लिए भी आ सकता है, और अगर तीन मार्क्स के लिए ना आए तो आपको definitely income and expenditure account में सब्सक्रिप्शन वाला क्वेश्चन आएगा ही। मतलब आपको जब फुल फ्लेज सम पूछेंगे तो ये तो पूछने ही वाले हैं। तो क्या है सबसे पहला, outstanding for the current year, मतलब इस साल का। अब सबसे पहला समझ लीजिए इनकम एंड एक्सपेंडिचर हम account में कौन सी चीज़ लिखते हैं, करंट ईयर के इनकम एंड करंट ईयर के एक्सपेंडिचर। तो जो पैसा इस साल का बाकी है तो हमारे लिए क्या होगा, करंट ईयर का इनकम होगी, तो उसको हम करेंगे प्लस। अब जो पैसा पिछले साल का बाकी था अभी तक बाकी है, तो इस साल का क्या है, इनकम नहीं है, वो है पिछले साल की इनकम, तो हम उसको माइनस करेंगे, मतलब हम उसको इंक्लूड नहीं करेंगे। Advance for the current year, मतलब करंट ईयर में जो हमको एडवांस मिला, एडवांस मतलब आने वाले साल का पैसा 2022 का, 2022 का अभी से पैसा मिल गया, तो वो हमारे लिए क्या है, आने वाले साल की इनकम है, तो वो हमारे लिए इस साल की इनकम नहीं है, तो उसको भी हम माइनस करेंगे। अब पिछले साल पैसा मिला था, 2020 में पैसा मिला था, वो क्या था, इस साल का पैसा था, मतलब 2021 का पैसा था, तो हम क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे। तो अब आपको याद रखना है करंट ईयर आउटस्टैंडिंग ऐड। अगर आपको पूरी तरीके से याद नहीं रखना तो आप सिर्फ याद रखो करंट ईयर आउटस्टैंडिंग ऐड, इसका अपोजिट क्या होगा, ये माइनस, और इसका अपोजिट ये माइनस और ये प्लस, इतना याद रखना है। अब जो प्लस है वो आपके लिए क्या होगा, क्रेडिट होगा, क्या होगा, क्रेडिट होगा, और जो माइनस है वो आपके लिए होगा डेबिट। मैं आपके लिए एकदम सिंपल ट्रिक बता रहा हूँ, प्लस है वो आपके लिए होगा क्रेडिट और माइनस है वो आपके लिए होगा डेबिट। तो आपको इतना याद रखना है, बाकी आपको तीन मार्क्स लाने से कोई नहीं रोक सकता। तो क्या है, प्लस प्लस क्रेडिट होगा और ये माइनस वाला डेबिट होगा। मतलब ये दोनों चीज़ें हम क्या लिखेंगे, ये दोनों चीज़ें लिखेंगे हम क्रेडिट साइड पे, और ये दोनों चीज़ें कहाँ लिखेंगे, ये लिखेंगे हम डेबिट साइड पे। अब आपको एक और एडजस्टमेंट में चीज़ दी होगी, क्या दिया होगा, amount paid during the year, मतलब इस साल पैसा कितना पे किया, one lakh. Amount received during the year क्या होगा, रिसीव्ड, क्योंकि ये हमारे लिए इनकम है, रिसीव है वन लाख, तो ये आपके लिए करंट ईयर का इनकम होगी। करंट ईयर में कितना पैसा मिला, इनकम नहीं, रिसिप्ट होगी, क्या होगी, रिसिप्ट होगी, तो ये वन लाख, तो पैसा तो हमको पूरा एक लाख मिला, बट उसमें से कुछ कौन सा था, आने वाले साल का था, और कुछ था पिछले साल का बाकी था वो मिला है, इसलिए हमको क्या फाइंड करना होगा कि इस साल का पैसा कितना मिला है। अब कुछ सम्स ऐसे होते हैं जिसमें हमको ये भी बता दिया होता कि इस साल का पैसा कितना मिलेगा, तो हमको इसमें से कुछ फाइंड करना होगा। फॉर एग्जाम्पल ये नहीं दिया होगा या तो ये नहीं दिया होगा, तो वो कब होगा, जब आपको बता दिया हो कि मेंबर है 200 और हर मेंबर आपको हज़ार रुपया दे रहा है, मतलब हज़ार रुपया साल का सब्सक्रिप्शन दे रहा है, तो टोटल आपके लिए कितना होगा, 2 लाख हो जाएगा। तो ये जो 2 लाख है वो आपके लिए क्या है, करंट ईयर की इनकम है। क्या है, करंट ईयर की इनकम। ये था वो क्या था, करंट ईयर की रिसिप्ट थी, इनकम नहीं थी। उसमें से इनकम हमको क्या करनी है, निकालनी है। तो जब भी इसमें से इनकम आप निकालोगे तो क्या करना पड़ेगा, प्लस माइनस करके आपको इनकम मिल जाएगी। अब ये क्या है, करंट ईयर की इनकम, ये हमको अच्छे से बता दिया जाएगा। तो इसमें से कोई एक चीज़ हमको फाइंड करनी होगी। अब दो अल्टरनेटिव वेज है। तो सबसे पहला आप याद रख लीजिए कि जब भी आपको ऐसा सम दिया हो और आपको बोला हो कि सॉल्व करिए और वहाँ स्पेसिफाइड नहीं किया होगा account बनाइए या स्टेटमेंट बनाइए, तो आप क्या करोगे, पहला लिखोगे amount received during the year 1 lakh, फिर जो प्लस है उसको प्लस करोगे और जो माइनस है उसको माइनस करोगे, तो आपको मिल जाएगी income of the current year, मतलब करंट ईयर का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। अब मैं एक सम ले रहा हूँ जो प्रीवियस ईयर पूछा था, तो वो सम से हम पता करेंगे कि कैसे सॉल्व करना है। तो वो सम क्या है, यही फॉर्मेट मैं रहने दे रहा हूँ, सिर्फ आपको अमाउंट यहाँ पे बताई होगी तो मैं आपको बता रहा हूँ। चलो मैं रब कर रहा हूँ, अच्छे से ही लिखूँगा क्या है तो आपको अच्छे से पता चले। तो क्या है, वन बाय वन आपको सम स्क्रीन पे दिखेगा, मैं पहले पूरा रीड कर रहा हूँ। From the following information calculate the amount of the subscription outstanding for the year 2017 and 18। ये क्वेश्चन, सॉरी, ये क्वेश्चन 2010 में आया था। कौन सा, दिल्ली में, दिल्ली, दिल्ली में आया था। तो ये कौन सा है, 2010 में ये पूछा था, मतलब ये प्रीवियस ईयर में आ चुका है, तो आपको इस साल ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो क्या है, हम पढ़ेंगे। A club has 250 member each paying an annual subscription 1 lakh. तो हमको यहाँ पे क्या दिया है, डायरेक्ट बता दिया है कि हमारा इस ईयर का इनकम क्या है, 250 ईच पेइंग क्या है, amount of 1 lakh, each paying amount of sorry one thousand, sorry one thousand. तो पूरे साल की इनकम कितनी होगी हमारी, पूरे साल की इनकम होगी two lakh fifty thousand, two lakh fifty thousand. अब यहाँ पे आपको बताया है, तो यहाँ पे देखिए आपको क्या क्या दिया हो सकता है। प्रीवियस ईयर की आउटस्टैंडिंग दी हो सकती है, करंट ईयर की आउटस्टैंडिंग दी हो सकती है, प्रीवियस ईयर का एडवांस दिया हो सकता है और करंट ईयर का एडवांस दिया होगा, और पेमेंट दी होगी during the year, current year की रिसिप्ट दी होगी।
तो इतना चीज़ें आपको दी हो सकती है। तब आपको पता है प्रीवियस ईयर की आउटस्टैंडिंग क्या होगी, वो माइनस होगी, तो ये क्या होगा, प्लस होगा, ये माइनस होगा तो ये प्लस होगा और ये माइनस होगा। तो आपको ऐसे ही सिंपली याद रख लेना है, आपको एक चीज़ याद रखनी है, बाकी सब चीज़ें अपने आप याद रह जाएगी। तो ये है। तो अब यहाँ पे वन बाय वन देखूंगा कौन कौन सी चीज़ें दी हुई है। तो सबसे पहला, the receipt and a payment account for the year showed a sum of two lakh sixty five thousand. मतलब हमको अमाउंट रिसिप्ट, मतलब कितना पैसा मिला है सब्सक्रिप्शन का इस साल, वो कितना दिया है, two lakh sixty five thousand rupees. कितना दिया है, two lakh sixty five thousand rupees. अब नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, अब नेक्स्ट दिया हुआ है the following additional information is provide. Subscription outstanding on thirty first March two thousand seventeen, outstanding of previous year, क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो डायरेक्ट मैं यहाँ पे डिडक्ट कर रहा हूँ आउटस्टैंडिंग प्रीवियस ईयर, अमाउंट कितनी दी है, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट दिया हुआ है subscription received in advance on thirty first March two thousand eighteen. Subscription received in advance मतलब इस साल का एडवांस, तो वो क्या हो सकता है, आने वाले साल का पैसा, तो उसको भी क्या करेंगे, करंट ईयर एडवांस, वो भी हमारे लिए क्या होगा, माइनस होगा। कितना है, थर्टी थाउजेंड। कितना है, थर्टी थाउजेंड। तो ये कितना होगा, zero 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 fifty, two lakh ten thousand, two lakh ten thousand, तो वन लैख एटी थाउजेंड। क्या है, वन लैख एटी थाउजेंड। अब नेक्स्ट क्या दिया हुआ है वो हम फाइंड करेंगे। तो सबसे पहला हमको दिया हुआ है, सॉरी लास्ट एक चीज़ दी हुई है, subscription received in advance on thirty first March two thousand seventeen. मतलब पहले वाले जो आने वाला साल था, पहला जो गया, सॉरी जो गया वो साल का आपको पैसा दिया हुआ है कितना, वो साल का आपको पैसा दिया हुआ है ट्वेल्व थाउजेंड। तो ट्वेल्व थाउजेंड आप क्या करोगे, क्या है current year outstanding, sorry previous year advance दिया हुआ है, तो क्या है हम उसको करेंगे ऐड। क्या है ऐड, तो यहाँ एडवांस प्रीवियस ईयर ट्वेल्व थाउजेंड आप क्या करोगे, ऐड करोगे, ऐड करोगे। अब यहाँ पे और एक चीज़ बाकी रही, क्या, वो भी आप देखना, ये कितना होगा, वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड। क्या होगा, वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड। अब ये चीज़ बाकी रही कि इस साल कितना पैसा मिला, तो receipt in current year, amount received in current year कितना है, two lakh sixty five thousand. कितना है, two lakh sixty five thousand, two lakh sixty फाइव थाउज़ेंड। तो ये कितना हुआ, ज़ीरो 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 सेवन और ये हो जाएगा फाइव और ये हो जाएगा three, three lakh fifty seven thousand. कितना हुआ, three lakh fifty seven thousand. तो यहाँ पे कितना, सॉरी ये मैंने यहाँ पे गलती की है, क्या गलती की है, ये जो अमाउंट रिसीव्ड है वो कहाँ लिखनी थी हमको, ऊपर लिखनी थी। यहाँ पे मैंने गलती से ये लिख दिया है। ये पहले से सम जब क्वेश्चन लिखा था वो क्वेश्चन की में ही मैंने सॉल्यूशन स्टार्ट कर दिया। तो क्या है यहाँ पे, amount received for current year कितना है, two lakh sixty five thousand. कितना है, two lakh sixty five thousand. तो अब यहाँ पे हमारी अमाउंट चेंज होगी, कितना होगा, सेवेंटी थाउजेंड माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी, तो फोर्टी, तो ये होगा ट्वेंटी, ट्वेंटी तो, तो ये कितना होगा, सॉरी ये होगा one lakh eighty five thousand. One lakh eighty five thousand plus कितना है, ट्वेल्व थाउजेंड, तो ये हो जाएगा टू लैख सेवन थाउजेंड। कितना होगा, टू लैख सेवन थाउजेंड। तो ये हमारी क्या हुई करंट ईयर की इनकम। बट यहाँ पे हमको पहले से दे दिया हुआ क्या, two lakh sorry two fifty into thousand, पूरा कितना होना चाहिए, टू फिफ्टी होना चाहिए करंट ईयर की इनकम। बट हमको अभी तक मिला कितना है, हमको सिर्फ मिला है टू लैख सेवन थाउजेंड। तो करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग मिल जाएगा हमको यहाँ से, तो कितना होगा वो, ये हो जाएगा फोर्टी थ्री थाउजेंड। कितना होगा, फोर्टी थ्री थाउजेंड। तो ये क्या है हमारे लिए करंट ईयर का outstanding, outstanding of current year. तो आप ऐसे भी कर सकते हो, और दूसरा तरीका है कि आप क्या सक-, कर सकते हो, जो माइनस हुई है वो चीज़ों को आप यहाँ लिखो और जो प्लस हुआ है वो चीज़ों को आप यहाँ लिखो। तो कौन कौन सी चीज़ें प्लस हुई है, तो ये दो चीज़ें माइनस हुई है, तो यहाँ पे आप लिखोगे फोर्टी थाउजेंड, यहाँ पे आप लिखोगे थर्टी थाउजेंड। अब ये चीज़ क्या हुई, एडवांस आपके लिए प्लस हुआ है ट्वेल्व थाउजेंड। करंट ईयर का कितना है, सॉरी आउटस्टैंडिंग, ये, ये तो हमको बैलेंसिंग फिगर मिलेगा इसमें से, वो बाद में देखेंगे। अब हमको और क्या दिया हुआ है, two lakh sixty five thousand दिया हुआ है करंट ईयर की रिसिप्ट। तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्या, बाय बैंक करके कितना लिखेंगे, two lakh sixty five thousand. अब यहाँ पे हमको मेन आंसर क्या मिलता है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर account में कितना पैसा जाएगा, बट वो हमको पहले से दे दिया हुआ है क्या, इनकम एंड एक्सपेंडिचर account, वो कहाँ दिया हुआ है, ये वाला जो दिया हुआ है वो क्या है, टू लैख फिफ्टी थाउजेंड, तो ये हमको पहले से दे दिया हुआ है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो ये दो बैलेंस नहीं होगा, तो वो बैलेंसिंग फिगर में आपको क्या मिलेगा, फोर्टी थ्री थाउजेंड। तो ये forty three thousand outstanding of current year क्या होता है, माइनस होता है, तो आपको यहाँ पे मिलेगा फोर्टी, सॉरी यहाँ पे मिलेगा फोर्टी थ्री थाउजेंड। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमने पहले ये लिखा इनकम एंड एक्सपेंडिचर account. अब ये sorry outstanding of current year, तो यहाँ पे आपको कंफ्यूजन होगा कि यहाँ बैलेंसिंग फिगर तो यहाँ, तो आपको नॉर्मली क्या करना है, अब मैं बैलेंसिंग फिगर नहीं कैलकुलेट कर रहा, मेरे पास डायरेक्ट अमाउंट है, तो मैं क्या करूँगा, नॉर्मली क्या होता है आउटस्टैंडिंग ऑफ करंट ईयर क्या होता है, प्लस होता है, तो हम करेंगे इसको इधर लिखेंगे, यहाँ नहीं लिखेंगे, ये मैंने गलती से लिखा था। तो क्या है आउटस्टैंडिंग ऑफ करंट ईयर, ये हमारे लिए बैलेंसिंग फिगर है, कितनी, फोर्टी थ्री थाउजेंड। अब आप करोगे तो ये account क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। आप इस तरीके से, सॉरी ये क्या है टू फिफ्टी इंटू थाउजेंड, तो ये होगा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। आप इसको ये तरीके से सॉल्व करोगे तो भी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, अगर आप account बना रहे हो तो भी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो सब्सक्रिप्शन में इससे ज़्यादा कुछ नहीं आएगा, मतलब ये दस में से आपको तीन मार्क्स तो मैंने बता दिया। अब हम चेक करेंगे कि sports of material, sorry sports material consume वो फाइंड करना कैसे आएगा, तो वो तीन मार्क्स में आ सकता है, तो वो अब हम देखेंगे। अब हम देखेंगे क्या स्पोर्ट्स मटेरियल कंज्यूम। तो ये क्वेश्चन आपको डेफिनेटली आएगा ही पेपर में, अगर ना आए तो मेरे वीडियो पे वापस आना और कमेंट करना, आएगा ही, लिख के ले लो, ये क्वेश्चन आने ही वाला है। स्पोर्ट्स मटेरियल नहीं पूछा होगा तो आपको कुछ अलग नाम से दिया होगा, बट सिर्फ आपको ये सिर्फ नेम चेंज होगा, बाकी तो यही आने वाला है, ऐसा ही आएगा, क्योंकि हर साल सेम मटेरियल कंज्यूम का क्वेश्चन आता ही है कितने, थ्री मार्क्स में। तो थ्री मार्क्स में आएगा तो आपको अच्छे से याद कर लेना है। अब आपको क्या-क्या दिया हो सकता है वो याद रखिए, हो सकता है कुछ क्वेश्चन में कुछ चीज़ें ना दी हो, बट जो भी दे सकते हैं वो मैं आपको सभी बता रहा हूँ। क्या है ओपनिंग स्टॉक, मतलब ओपनिंग में कितना था स्पोर्ट्स मटेरियल, मतलब समझो कि आपके स्कूल में स्पोर्ट्स मटेरियल लाते होंगे, फुटबॉल, वॉलीबॉल, बैट बॉल सभी लाते होंगे, बैडमिंटन, तो ये सब चीज़ें लाते होंगे, तो ये हमारे लिए स्पोर्ट्स मटेरियल है। तो स्पोर्ट्स मटेरियल का ओपनिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक, मतलब पहले कितना था और ईयर के एंड में कितना है। अब ये चीज़ें हो सकता है कि क्रेडिटर के पास से लाओ, मतलब उधार में लाए हो हम, तो उधार में लाए होंगे तो क्या होगा, ओपनिंग में उसका उधार कितना था और क्लोजिंग में उधार कितना है। और हो सकता है कि कुछ पेमेंट्स हमने इस साल किए हो, तो कुछ पेमेंट्स किए हो मतलब payment in the current year, तो बस इतनी चीज़ें दी हो सकती है। तो आपको क्या याद रख लेना है, आपको मैं एक बेसिक फॉर्मूला बता रहा हूँ, बेसिक फॉर्मूला आपको वो याद रख लेना है और उसी से सॉल्व करना है। तो सबसे पहला एक सम लेके मैं आपको अच्छे से बता रहा हूँ, ये ट्रिक आप याद कर लीजिए। तो एक सम लेंगे हम जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। तो फॉर एग्जाम्पल कौन सा सम, हाँ 2008 में ऑल इंडिया में पूछा था। क्या है, calculate the amount of sport material to be debited, sorry to be debited to the income and expenditure account. किसमें, income and expenditure account. Sorry मैं आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर account बाद में बना के दिखा रहा हूँ, पहले हम इससे सॉल्व करेंगे, पहले हम ये फॉर्मूला से सॉल्व करेंगे, फिर मैं आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर से कैसे सॉल्व करना है वो भी बताने वाला हूँ। तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर account, अब यहाँ पे आपको दिया हुआ क्या, opening stock, closing stock, opening creditor, closing creditor, amount paid for the sports material during the year was 19,000। तो ये क्या है, सबसे पहले 19,000, फिर दिया है ओपनिंग स्टॉक कितना है, 7,500, 7,500। क्लोजिंग स्टॉक है 6,400, 6,400। ओपनिंग क्रेडिटर है 2,000, क्लोजिंग क्रेडिटर है 2,600, 2,600। अब इतना ही क्वेश्चन है। अब हमको क्या करना है, हमको यहाँ पे स्पेसिफिक बोला नहीं है कि आप account बनाओ, तो जब भी ऐसा कुछ ना बोला हो तो आप क्या करो, ये मेथड से सॉल्व कीजिए, इजीली आपका आंसर आ जाएगा। सिर्फ आपको क्या बताना है कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर account, कौन से account में, इनकम एंड एक्सपेंडिचर account में कितनी अमाउंट जाएगी, तो आपको बताना है। तो सबसे पहला मैं ये क्वेश्चन सॉल्व करूंगा। तो यहाँ पे आपको फॉर्मूला दिया हुआ है क्या, स्पोर्ट्स मटेरियल यूज, तो क्या है, opening stock plus purchase minus closing stock, opening stock plus purchase minus closing stock, easy है, opening stock plus purchase minus closing stock. अब यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक तो दिया हुआ है, क्लोजिंग स्टॉक भी दिया हुआ है, और याद रखना ये परचेज है, पेमेंट नहीं है। ये पेमेंट क्या करते हैं बच्चे, नॉर्मली इसको ही उठा के यहाँ लिख दे रहे हैं, तो 19,000 को यहाँ लिख देते हैं, तो ये गलत है। परचेज का मतलब हमने इस साल कितना खरीदा, इस साल कितना पैसा दिया है वो नहीं है। हो सकता है कि मैंने कुछ पैसा अगले पिछले साल का दिया हो, मतलब पिछले साल का बाकी पैसा भी मैंने दिया हो सकता है, तो हो सकता है ये 19,000 में वो भी इंक्लूड हो। इसलिए इस साल का परचेज फाइंड करेंगे कि इस साल कितना मटेरियल खरीदा, हो सकता है उसको क्रेडिटर में खरीदा हो, थोड़ा क्रेडिटर के उधार पे खरीदा हो, तो इसलिए हम पहले फाइंड करेंगे परचेज। तो परचेज फाइंड करने के लिए आपको डायरेक्टली कैश ट्रांजैक्शन भी दिए हो सकते हैं और क्रेडिट ट्रांजैक्शन भी दिए हो सकते हैं। तो इसलिए क्रेडिट और कैश ट्रांजैक्शन को फाइंड प्लस माइनस करके हम क्या लाएंगे, परचेज लाएंगे करंट ईयर का। तो क्या है, पहले तो देखेंगे कि इस साल कितना पैसा पे किया है, कितना पैसा पे किया है इस साल 19,000 रुपीज़, कितना है 19,000 रुपीज़। अब ये इस साल का पैसा हुआ। अब सोचिए कि पहले स्टार्टिंग में हमारे पास कितने क्रेडिटर्स थे और अभी कितने, तो जितना एडिशन हुआ होगा वो क्या होगा, करंट ईयर के क्रेडिटर, मतलब उतना एडिशनल परचेस किया होगा किस पे, उधार पे, ये कैश परचेस होगा और वो उधार पे किया होगा। तो यहाँ पे क्या है, माइनस कितना दिया हुआ है, टू थाउ-, सॉरी ये 2600 है और ये two thousand, two thousand six hundred minus two thousand, तो ये कितना हुआ, कितना हुआ ये 2600 माइनस 2000, तो ये हुआ 600। तो हमारा आंसर आएगा 9600। तो ये हमको मिला परचेस। अब आप नॉर्मली लिखते तो क्या लिखते थे यहाँ पे 19,000, तो ये गलत है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे 19,600। अब क्या है, ओपनिंग स्टॉक, तो ओपनिंग स्टॉक क्या है 7,500, क्या है 7,500, और क्लोजिंग स्टॉक है माइनस सिक्स, फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो ये मैं कैलकुलेट करूँगा, तो ये मैं यहाँ कैलकुलेट कर रहा हूँ कितना है, सॉरी ये प्लस है Six hundred plus seven thousand five hundred, तो ये कितना होगा ज़ीरो ज़ीरो वन, ये हो जाएगा सेवन और ये हो जाएगा thirty seven thousand one hundred minus six thousand four hundred, ये कितना होगा zero zero four minus sorry one minus four मतलब इलेवन माइनस फोर कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा सेवन और ये सिक्स, तो ये ज़ीरो और यहाँ पे हम लिखेंगे थ्री, तो ये होगा थर्टी थाउजेंड, सॉरी ये हो जाएगा, यहाँ से हम कैरी लेंगे तो ये हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे मैंने गलत किया है, ये कितना है वन, यहाँ पे हो जाएगा टू, तो ये हो जाएगा कितना ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड। तो ये जो हमको ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड मिला वो क्या मिला, इस साल का स्पोर्ट्स मटेरियल यूज, मतलब इस साल में हमने कितना कंज्यूम किया, सॉरी वो कितना होगा ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड। तो इस साल का आप डायरेक्ट आंसर क्या लिख सकते हो, इनकम एंड एक्सपेंडिचर account का एक, सॉरी इतना पहले आप लिख लीजिए। तो यहाँ पे ये फॉर्मूला में क्या है, ये प्लस है, मैंने कैलकुलेशन सही किया है बट साइन गलत लगाई थी, तो आप इतना लिख लीजिए। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसको आपका आंसर तो आ चुका है, तो आप इसको शो कैसे करोगे, तो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। आप हो सकता है तो आप account भी बना सकते हो, और अगर account नहीं बनाया तो ये मेरा फॉर्मूला आप लिख सकते हो और इसको यूज़ कर सकते हो। अब आपको सिर्फ छोटा सा एक account बनाना है, क्या बनाना है, छोटा सा account. उसको आप क्या लिखोगे, extract of income and expenditure account. क्या लिखना है, एक्सट्रैक्ट लिखना है। एक्सट्रैक्ट क्यों, क्योंकि हम पूरा account नहीं बना रहे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे स्पोर्ट्स मटेरियल कंज्यूम, कितना है अमाउंट, ट्वेंटी, सॉरी हमने क्या अमाउंट काढ़ी, twenty thousand seven hundred, twenty thousand seven hundred. तो ये आपका आंसर आ गया। पूरे आपके लिए कितने हैं, तीन मार्क्स है, ये तीन मार्क्स में आ सकता है, तो आप पूरे का पूरा अच्छे से देख लीजिए। तो एक याद रखना, मैं फिर से हाईलाइट कर रहा हूँ, ये देख लीजिए और ये देख लीजिए। मैं आपको, आप, मैं इधर आ रहा हूँ तो आप अच्छे से पॉज करके देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम लास्ट सिर्फ फॉर्मेट देखेंगे, receipt and payment account, income and expenditure account and balance sheet की। तो मैंने आपको ये पूरा चैप्टर पढ़ा दिया। अब पूरे चैप्टर में आपको कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, पर मेरे को श्योर है कि आपको कुछ डाउट होगा ही नहीं, क्योंकि ये वीडियो में मैंने सभी टॉपिक कवर किए हैं, ऐसा कोई टॉपिक नहीं है कि जो मैंने रहने दिया हो। तो आपको टेन मार्क्स मैंने आपके पॉकेट में रख दिए, अब आपको एग्जाम के टाइम पर सिर्फ निकालने हैं। तो टेन मार्क्स मैंने आपके पॉकेट में रख दिए, तो आप अच्छे से इसको ना समझ में आए तो दो बार देखिए, बट अच्छे से याद कर लीजिए। तो अब लास्ट ही कुछ ही पाँच मिनट का मैं आपको समझाऊंगा, पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे, तो आप बने रहिए। क्या है रिसिप्ट एंड पेमेंट account. तो रिसिप्ट एंड पेमेंट account आपको बनाने का तो नॉर्मली नहीं पूछते पेपर में, बट आपको बनाना तो आता है।
तो ये कैश account के जैसा ही होता है। यहाँ पे आपको रिसिप्ट दिए होंगे और यहाँ पे पेमेंट दिए होंगे, मतलब कहाँ से पैसा आया और कहाँ पैसा गया, सिंपली ये दिया होगा। इनकम एंड एक्सपेंडिचर account में आपको क्या लिखना है, इनकम लिखनी है और एक्सपेंडिचर लिखना है। तो याद रखना यहाँ पे क्या याद रखना है, एक्सपेंडिचर डेबिट होगा और इनकम क्रेडिट होगी। नाम उल्टा है और account पूरा उससे उल्टा है, तो यहाँ पे कन्फ्यूजन हो ही जाता है। मैं भी जब पढ़ रहा था तो मैंने भी पहले जब बना रहा था तो कन्फ्यूजन हुआ था, तो आपको भी कन्फ्यूजन हो सकता है, नॉर्मली सबको होता है। तो आपको अच्छे से याद रखना है, रिवीजन करना है अच्छे से। तो यहाँ पे क्या होगा, एक्सपेंडिचर एंड इनकम। अब बैलेंस शीट, तो मैंने आपको क्या क्या सभी टॉपिक पढ़ा दिए। सबसे पहला मैंने आपको मीनिंग पढ़ाया, सब्सक्रिप्शन पढ़ाया, लेगेसी, फिर क्या पढ़ाया, डोनेशन पढ़ाया, लाइफ मेंबरशिप फ़ी पढ़ाया, एंट्रेंस फ़ी पढ़ाया, स्पेसिफिक फंड क्या होता है वो पढ़ाया, होनोरेरियम एक्सपेंस पढ़ाया, endowment fund, government grant, sports material, receipt and payment account, income and expenditure account. अब ये क्या है, आपको छः मार्क्स में आ सकता है, ये आपको तीन मार्क्स में आ सकता है, ये आपके तीन मार्क्स में आ सकता है। अगर ये दो में से कोई एक तीन मार्क्स में नहीं आया तो डेफिनेटली ये सब्सक्रिप्शन किस में आएगा, ये सिक्स मार्क्स में इंक्लूड होगा। अगर ये सब्सक्रिप्शन इसमें आया तो आपको ये सिक्स मार्क्स में इंक्लूड होगा, तो आपको ये और बाकी का जो है वो आपको एक मार्क्स में आ सकता है। तो रिसिप्ट एंड पेमेंट account कौन से बेसिस पे होता है, कैश बेसिस, याद रखना कौन से बेसिस पे, कैश बेसिस, वो भी एक मार्क्स में पूछ सकते हैं। तो मैंने ये चैप्टर में पूरे का पूरा सभी कवर किया है, टेन मार्क्स आ ही सकते हैं आपके अगर आपने ये वीडियो अच्छे से देखा हो। अगर नहीं आए तो मैंने आपको बताया है कि आप मेरे वीडियो पे एग्जाम के बाद, रिजल्ट आने के बाद कमेंट कर सकते हो कि मेरे टेन मार्क्स नहीं आए ये चैप्टर में। अगर आपको ये वीडियो के बाद आपको कॉन्फिडेंस हो जाना चाहिए कि आपको पूरे के पूरे मार्क्स टेन मार्क्स मिलने ही वाले हैं ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंटेज। तो आपके ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट तो मैंने ऐसे ही दे दिए आपको, अब बाकी आपको लाने हैं। तो एटी परसेंट के लिए हम पूरे का पूरा प्रिपरेशन कर रहे हैं, वन बाय वन वीडियो बनाएंगे हर एक चैप्टर के। तो ये नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलने वाले हैं आपको।